नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज का डिजिटल चैनल InKhabar. Bigg Boss 11 की विनर रही अंगूरी भाभी के नाम से मशहूर शिल्पा शिंदे ने हाल ही में राजनीतिक पार्टी का दामन थामा था। शिल्पा ने कांग्रेस पार्टी ज्वाइन की थी। अब हाल ही में ऐसी खबर आ रही है, टीवी में राम के नाम से मशहूर और राम के नाम से घर घर में जाने वाले अरुण गोविल भी कांग्रेस पार्टी का दामन थाम सकते हैं। सूत्रों के हवाले से यह खबर है कि अरुण को अरुण गोविल जल्द ही राजनीतिक पार्टी कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं और वह इंदौर की सीट से चुनाव लड़ सकते हैं। अरुण गोविल को इंदौर की सीट से आठ बार की सांसद रही सुमित्रा सुमित्रा के खिलाफ सुमित्रा जी के खिलाफ उतारा जाएगा। सुमित्रा लोकसभा स्पीकर होने के साथ साथ आठ बार की सांसद भी हैं। उनके खिलाफ खबरें हैं कि अरुण गोविल को उतारा जाएगा और वह चुनावी तैयारी कर रहे हैं। कमलनाथ की ऑफिस के एक करीबी ने बताया है कि इंदौर की सीट के लिए सबसे लोकप्रिय चेहरा और सबसे लोकप्रिय नाम अरुण गोविल का ही है। सब पार्टी में सभी अभी तक यही चाहते हैं कि अरुण गोविल इंदौर की सीट से कांग्रेस पार्टी के लिए चुनाव लड़ें। अरुण गोविल के सहारे कांग्रेस इंदौर का सूखा खत्म करना चाहती है। अरुण गोविल काफी लोकप्रिय चेहरे हैं। रामानंद सागर के रामायण में राम का किरदार निभाकर वह घर घर में फेमस हुए थे। हालांकि उन्होंने बॉलीवुड की कई फिल्मों में काम किया था, लेकिन उन्हें लोकप्रियता रामायण से मिली। बता दें कि अरुण गोविल का जन्म रामनगर उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनकी प्रारंभिक शिक्षा उत्तर प्रदेश में हुई थी। उन्हीं दिनों यह नाटक और अभिनय करते थे। इनके पिता चाहते थे कि वह सरकारी नौकरी कर लें, पर वह ऐसा कुछ करना चाहते थे जो यादगार बने, इसलिए वो मुंबई चले गए और वहां खुद का व्यवसाय प्रारंभ किया और उस उस वक्त उनकी उम्र केवल सत्रह साल थी। अरुण गोविल ज़्यादातर राष्ट्रीय प्रोडक्शन की पारिवारिक फिल्मों में काम करते थे, जिनमें जीवन मूल्यों को अनदेखा नहीं किया जाता था। रामानंद सागर निर्देशित रामायण में भगवान राम का किरदार भी ऐसा ही था, इसलिए गोविल भी राम का किरदार अच्छे से कर पाए और यही उनकी शोहरत का मुख्य कारण बना। हालांकि उनकी पहली फिल्म लल्लू राम थी। अब ऐसे में ये देखना है कि अगर वो कांग्रेस पार्टी में आते हैं और इंदौर से चुनाव के लिए उतरते हैं तो जैसे उनको रामायण में राम का किरदार निभाने के बाद घर घर में शोहरत मिली थी और वह घर घर में लोगों के दिलों तक पहुंचे थे, ठीक उसी प्रकार क्या वो कांग्रेस पार्टी के माध्यम से एक नेता बनकर लोगों के दिलों में और लोगों के घर घर में पहुंच पाते हैं या नहीं। अब ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि लोग अरुण गोविल को इंदौर में सुमित्रा महाजन के खिलाफ क्या वोट देते हैं या नहीं, क्योंकि सुमित्रा महाजन वहां से आठ बार लगातार सांसद रही हैं और इस बीच कांग्रेस पार्टी का नया चेहरा वहां सामने आएगा। ऐसे में देखना बहुत दिलचस्प होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें और शेयर करें और हमारे चैनल InKhabar को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।